Hello Friends, कैसे हैं आप लोग? तो doston Aaj Jo recipe main aap logon ke sath share karne ja rahi hun, ये रेसिपी KadaiChicken की रेसिपी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले agar aap mere channel पे नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो लेटेस्ट वीडियो है वो आपसे मिस ना हो। वीडियो अच्छी लगे तो Like Share ज़रूर कीजिएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन ले लिया है और उसमें दो चम्मच हम साबुत धनिया डाल देंगे और दो चम्मच हम ज़ीरा डाल देंगे। तो ये भी साबुत ज़ीरा है। अब इसमें हम चार लाल मिर्च डाल देंगे और एक छोटा चम्मच गोल मिर्च के दाने डाल देंगे और इसको भी लो फ्लेम पे ही हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मसाले रोस्ट हो चुके हैं और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मसालों को एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि मसाले ठंडे हो जाएं। इसको थोड़ा सा फैला देंगे हाथ से। तो यहाँ पे मसाले ठंडे हो चुके हैं और अब हम इसको मिक्सर की जार में डाल करके इसको ग्राइंड कर लेंगे। इसका एक पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पे पाउडर बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पे कढ़ाई मसाला हमारा रेडी है। इसको हम साइड में रख देंगे। अब इधर हमने एक बड़ा पतीला लिया हुआ है और उसमें एक कप हमने ऑयल डाला हुआ है, आधा चम्मच ज़ीरा। अब इसमें हम एक चम्मच गोल मिर्च डाल देंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा, पाँच से छः लौंग, पाँच से छः हरी इलायची और तीन तेज़पत्ता डाल देंगे और इसको थोड़ा सा हम इसका कलर चेंज होने तक पकाएंगे। इसके बाद हम इसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज को डाल देंगे, जिसको कि हमने बारीक काटा हुआ है, और इसका भी थोड़ा सा कलर चेंज होने देंगे, ब्राउन कलर होने देंगे। तो यहाँ पे प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है और अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। तो यहाँ पे चिकन हमारे पास ढाई किलो है। ढाई किलो चिकन का हम KadaiChicken बना रहे हैं। यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है और मीडियम फ्लेम पे ही हम चिकन को पकाएंगे अभी। और इसमें हम अभी एक चम्मच नमक डालेंगे और नमक को डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही हमें चार से पाँच मिनट तक चिकन को पकाना है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास ढाई किलो चिकन है, तो उसी हिसाब से हम इसमें मसाले भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम चार चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, क्योंकि ढाई किलो चिकन के हिसाब से ही मसाला इसमें डालना है हमें। तो चार चम्मच यहाँ पे हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और इसको भी डाल के थोड़ा सा हम दो मिनट पका लेंगे।
तो यहाँ पे हमारी गैस की फ्लेम अभी मीडियम ही है और मीडियम फ्लेम पे ही चिकन को अभी हम पका रहे हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और तीन चम्मच यहाँ पर हम धनिया पाउडर डालेंगे, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इनको डाल के हम मिक्स कर देंगे ताकि मसाले भी हमारे साथ ही साथ पक जाएंगे। मसाले का जो कच्चापन होता है वो भी इसी के साथ निकल जाएगा। और चिकन आप देख सकते हैं कि चिकन ने पानी छोड़ दिया है और ढाई किलो चिकन है तो उस हिसाब से इसमें पानी भी ज़्यादा निकलेगा। अलग से हमने यहाँ पे पानी अभी कोई यूज़ नहीं किया है। और यहाँ पे चार से पाँच टमाटर का पेस्ट हमने पीसा हुआ है, पीस के उसको डाल दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे कढ़ाई मसाला और इसको भी डाल के हम अच्छे से मिला देंगे ताकि चिकन में मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे हम डालेंगे ChickenMasala. तो ChickenMasala हम दो चम्मच डालेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला और इसको भी डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे, नहीं तो चिकन हमारा ज़्यादा गल जाएगा। तो हाई फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट तक पकाएंगे और इसी में पानी भी सूख जाएगा और चिकन भी हमारा गल जाएगा। इसमें नमक थोड़ा कम था तो एक चम्मच नमक हमने और डाला है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। तो अभी हम चिकन को जो पकाएंगे तो हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे क्योंकि इसके अंदर जो पानी है इसको हमें सुखाना है, ड्राई करना है। और इसको थोड़ी देर के लिए हम कवर करके छोड़ देंगे। और यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हुई है, इसको हमने इस तरीके से चार टुकड़े में काट लिया है और इसको अलग-अलग कर लिया है। और एक शिमला मिर्च लिया है, इसको भी बड़े टुकड़ों में काट लिया है हमने। इसको थोड़ा सा हम ऑयल डाल करके फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने दोनों को फ्राई कर लिया है। यहाँ पे अब हम कवर हटा देंगे और कवर को हटा के हाई फ्लेम पे हम चिकन को पकाएंगे ताकि इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा पानी है वो ड्राई हो जाए। तो इसको हम हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे, नहीं तो चिकन बहुत गल जाएगा। तो यहाँ देखिए पानी पूरा ड्राई हो चुका है और बस अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है।
इसमें अब हम शिमला मिर्च और प्याज जो हमने फ्राई करके रखी थी उसको अब हम डाल देंगे। और यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को धीमा कर दिया है। इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ पे हम कसूरी मेथी डालेंगे। तो एक चम्मच कसूरी मेथी लेंगे और उसको थोड़ा सा हाथ से हम मसल करके इसमें डाल देंगे और डाल के इसको भी हम मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो मेरी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो लेटेस्ट वीडियो है वो आपसे मिस ना हो। यहाँ पे KadaiChicken बिल्कुल रेडी है और इसको हमने सर्व कर लिया है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर आपके सामने हाजिर होते हैं। तब तक के लिए बाय।